Violation of existing agreement का यह मतलब नहीं है कि चीन चढ़ दौड़ा हमारे ऊपर। बात यह है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, वो एक लालची बच्चा होता है ना जो बुफे में जाता है शादी के और उसको हर चीज खानी होती है, चाहे वो बर्बाद कर दे। मक्का या मदीना पता नहीं कहां पे वो उन्होंने वो प्रॉफिट मोहम्मद का जो मॉस्क था उसके अंदर भी गाली गलौज, उसके अंदर भी चोर, और ना तुम्हारे बाप के बाप का नाम रामलाल निकला तो Major Gaurav Arya अपना नाम बता। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav Arya और आप देख रहे हैं The Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों, राजनाथ सिंह जी ने चाबी भर दी। अच्छा, ये कोर कमांडर की कॉन्फ्रेंस ये सब ये चलती है, फौज भी चाबी भर रही है, फौज भी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर प्रेशर बना के रखी है चाइनीज पे। चाइनीज कह रहे हैं साहब हम Indian Army पे प्रेशर बनाएंगे, Indian Army कह रही है नहीं, एयरफोर्स वहां पे अपनी सॉर्टीज उड़ा रही है, और नेवी भी जो है इंडियन नेवी, ठीक है, वो भी अग्रेसिव पेट्रोलिंग कर रही है। तो तीनों आर्मी, नेवी और एयरफोर्स लगे पड़े हैं। यहां पे मीटिंग होती है India के डिफेंस मिनिस्टर और चाइना के डिफेंस मिनिस्टर की, भाई स्टैंड ऑफ के बारे में, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में साहब आपने वायलेट करा, आपने वायलेट करा, वो तू तू मैं मैं की लड़ाई काफी टाइम से चल रही है। Fact of the matter is कि जो चाइनीज हैं वो तो समझते हैं पूरा लद्दाख हमारा है, वो तो समझते हैं पूरा अरुणाचल हमारा है, वो रूस का समझते हैं कि व्लादिवोस्टॉक पूरा उनका है, जो रूस का, वो ताइवान अपने को, तो दुनिया में कोई ऐसा देश नहीं है, ठीक है, जिसको चीनी अपना नहीं मानते। तो उसी तरीके से हरकतें भी करते हैं और यहां पे हमने उनका बैंड बजा रखा है। खैर, राजनाथ सिंह जी ने कमाल कर दिया। अच्छा, Rajnath Singh ji is a very soft spoken, जिसको कहते हैं ना तमीज से बात करने वाले, बड़े सोफिस्टिकेटेड किस्म के शख्स हैं। लेकिन यार every man has a threshold. मुझे लगता है राजनाथ सिंह जी भी इरिटेट हो गए और मोदी सरकार की तरफ से एक पैगाम है और बड़ा स्ट्रिक्ट, बड़ा सख्त किस्म का एक बयान दिया है Bharat ने चाइनीज डिफेंस मिनिस्टर को, बोला कि नहीं अब फौजियों को नहीं, जो इनका डिफेंस मिनिस्टर आएगा ना उसको समझाएंगे। अब मैं आपको देता हूं इन्होंने बोला क्या है। India has sent a strong message to China during the first meeting of defence ministers of the two nations since the Galwan. ये पहली मीटिंग है गलवान के बाद दोनों देशों के डिफेंस मिनिस्टर की। और राजनाथ सिंह जी ने यह बोला है कि violation of existing agreements has eroded the entire basis of bilateral relations. देखिए, जब डिप्लोमेसी में, ठीक है साहब, जब बात कही जाती है ना, हर एक फुल स्टॉप, हर एक कॉमा, हर एक शब्द की अहमियत होती है, हर एक लफ्ज की अहमियत होती है, ऐसे ही नहीं कहा दिया जाता। अब देखिए इसमें बोला क्या है, वायलेशन ऑफ एग्जिस्टिंग अग्रीमेंट्स। अब वायलेशन ऑफ एग्जिस्टिंग अग्रीमेंट्स क्या है मैं आपको बताता हूं। वायलेशन ऑफ एग्जिस्टिंग एग्रीमेंट, ये चार पांच एग्रीमेंट हमारी साइन हो रखे हैं चाइना के साथ। वायलेशन ऑफ एग्जिस्टिंग एग्रीमेंट का यह मतलब नहीं है कि चीन चढ़ दौड़ा हमारे ऊपर।
बात यह है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कोई एक लाइन नहीं है। पहले मैं आपको यह समझा दूं, फिर मैं आपको तफसील से बताऊंगा। एक एक लाइन नहीं है। जैसे माना कि ये इस तरफ चीन है, तिब्बत कह लीजिए, इस तरफ चीन है और इस तरफ Bharat है, राइट। चीन कहता है कि ये वाला एरिया हम मानते हैं इसको लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, चीन इसको लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल मानता है। आप समझ रहे हैं, हम इसको लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल मानते हैं, चीन इसको मानता है, और दोनों एक लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को नहीं मानते। जब भी Bharat उधर जाता है तो चीन कहते हैं Bharat अंदर आने की कोशिश कर रहा है। जब चीन लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, जिसको हम लोग मानते हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, बिल्कुल वहां तक आ जाता है, बिल्कुल लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे बिल्कुल खड़ा हो जाता है उसके सामने, तब हम लोग कहते हैं कि चाइना वायलेट करने की कोशिश कर रहा है। बात सच में यह है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल एक है ही नहीं, यह परसेप्शनल है। मैं इसलिए जानता हूं क्योंकि मैं वहां पर नौकरी कर चुका हूं, ठीक है, और हम लोग मानते हैं, चीनी मानते हैं, परसेप्शनल है। अब चाइना मना कर रहा है कि नहीं, एक लाइन नहीं खींचेगी यार। चाइना इस बॉर्डर डिस्प्यूट को जिसको कहते हैं कि सॉल्व करने की कोशिश कर ही नहीं रहा, चाहता भी नहीं है वो सॉल्व, क्योंकि चाइना अगर मान जाएगा कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल ये है, इसका मतलब चाइना ये भी कह रहा है कि फिर अरुणाचल चीन का नहीं है, लद्दाख चीन का नहीं है। वो तो चाहता ही दोनों राज्य, उत्तराखंड भी चाहता है वो, ठीक है, वो हिमाचल की भी टेरिटरी चाहता है थोड़ी बहुत, लाहौल स्पीति, वो हर चीज चाहता है। चीन हर चीज चाहता है। वो एक लालची बच्चा होता है ना जो बुफे में जाता है शादी के और उसको हर चीज खानी होती है, चाहे वो बर्बाद कर दे, वो चीनी उस लालची बच्चे के जैसा। एनीवे, तो यहां पे जो बड़ा धमाकेदार बयान दिया है राजनाथ सिंह जी ने, उन्होंने ये बोला है कि वायलेशन ऑफ एग्जिस्टिंग एग्रीमेंट, जो आपने और हमने साइन करा था, ये जो हम में तुम में करार था, तुम्हें याद हो कि ना याद हो, है? तो जो करार था Bharat और चीन के बीच में, वो चीन ने करार तोड़ दिया। करार कैसे तोड़ा? बोला कि साहब कुछ kilometre, I think it's three kilometre, अब मुझे याददाश्त मेरी इतनी वो नहीं है, तीन किलोमीटर इस तरफ, तीन किलोमीटर उस तरफ, हथियार लेके कोई नहीं आएगा, ठीक है, कोई ऊंची आवाज में बात नहीं करेगा, फायरिंग प्रैक्टिस भी नहीं होगी। ऊंची आवाज में तो खैर इन द सेंस की अग्रेसिव जेस्चर्स की बात है, नॉट की वॉइस से, अग्रेसिव जेस्चर्स की बात है। वहां पे फायरिंग प्रैक्टिस रेंज में जो फौजी करते हैं वो भी अलाउड नहीं है। तो चीन ने ये सब करार तोड़े। इससे क्या हुआ, जब Bharat भारतीय फौज को लगा कि चीन का घुसने का इरादा है Bharat के अंदर, ठीक है, पेट्रोलिंग पॉइंट फिफ्टीन जब हुआ, जब Bharat को ऐसा लगा, भारतीय सेना को लगा कि बस चीनी आ रहे हैं और कुछ ही समय के बाद ये भारतीय एरिया में घुस जाएंगे, तो हमारे फौजी भी वहां पे पहुंच गए और वहां पे शुरू होती है गलवान की लड़ाई, ठीक है, जिसमें काफी चीनी मारे गए और हमारे जो भाई थे वो भी वीरगति को प्राप्त हुए। वो बड़ी तगड़ी लड़ाई है गलवान की। एनीवे, तो अब Bharat चाहता है कि मामला सॉल्व हो जाए, चीन नहीं चाहता। इसीलिए राजनाथ सिंह जी ने, इसको मैं बता रहा हूं, ये डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में अगर देखा जाए तो It's a very big statement जो Bharat ने दिया है, बहुत ही तगड़ा स्टेटमेंट, बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट दिया है। द रक्षा मंत्री categorically conveyed that the development of relations between India and China is premised on the prevalence of peace and tranquility at the borders, यानी कि जो Bharat और चीन के बीच में रिश्ते हैं ये इस पर निर्भर करते हैं कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर शांति हो। और Bharat का कहना है कि जो रिश्ते की बुनियाद है, यानी कि line of line of actual control पे शांति हो, इसको आपने भंग कर दिया, आपने करार तोड़ दिया। तो Bharat ने सीधा अक्यूज करा है चाइना को, और बिल्कुल ठीक करा है, अक्यूज करा है चाइना को कि खुराफाती आप हो। तो ये बात, अच्छा देखिए, इससे क्या होगा कि चीन नाराज होगा, चीन नाराज होगा, चीन भी पलटवार करेगा, करने दो कोई बात नहीं, लेकिन कभी ना कभी जरूरी था चीन के मुंह पे बोलना कि बेटा तुम उस लालची बच्चे की तरह हो, ठीक है, जिसको बुफे में हर खाना खाना होता है और फेंकना होता है, बर्बाद करना होता है। बदतमीज किस्म के बच्चे नहीं होते जो लेट जाते हैं कारपेट पे और खूब चीखते चिल्लाते हैं और उनके माँ बाप सोचते हैं कि देखो हमारा बेटा कितना होनहार है, that type. अच्छा दोस्तों, तो ये स्टोरी हो गई पहली। अब मैं आता हूं दूसरी कहानी पे। चाइना कह रहा है, अभी ये जनरल आसिम मुनीर के बारे में मैंने आपको बताया था ना, he is in China. तो चाइना ने बोला है कि China is looking to expand military ties with Pakistan. ये डॉन News की खबर है कि साहब जो मिलिट्री टाइज हैं वो हमें एक्सपैंड करनी है। क्या मिलिट्री टाइज एक्सपैंड करनी है मैं आपको बताता हूं। इसमें तीन चीजें हैं। एक चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर की बात मैं आपको कल बता चुका हूं दोस्तों, वो पहली चीज है। दूसरी चीज क्या है, इनको पैसा लेना है, ठीक है। और तीसरी चीज मैं आपको बता, ये मैं कह रहा हूं, ये मेरा, मैंने पढ़ा नहीं कहीं, ये मेरा अनुमान, ये मेरा अनुमान भी नहीं है, मैं कह सकता हूं कि मेरा एक किस्म से एनालिसिस है। चाइना अफगानिस्तान में जाएगा, लेकिन चाइनीज फौजी कभी अफगानिस्तान में नहीं आएंगे। चाइना के इंजीनियर जाएंगे, चाइना के बिजनेसमैन जाएंगे, चाइना के बड़े बड़े कॉर्पोरेट हाउसेस जाएंगे, क्योंकि अफगानिस्तान में ऐसा माना गया है कि मिनरल वेल्थ बहुत ज्यादा है, खनिज पदार्थ बहुत ज्यादा है, उसको निकालने के लिए चाइनीज कंपनीज जाएंगी। और उनको सिक्योरिटी कौन प्रोवाइड करेगा, सोचो आप, सिक्योरिटी कौन प्रोवाइड करेगा? पाकिस्तानी फौज। क्योंकि भाड़े की फौज दुनिया में बहुत कम है, इक्के दुक्के, उसमें से एक पाकिस्तान है। और भाड़े का न्यूक्लियर प्रोग्राम भी है इनका, इनके पास सब भाड़े का है। पाकिस्तान इज रेंट या सेल, आपको जो करना है, वो जैसे टू बी एच के या थ्री बी एच के अपार्टमेंट होते हैं ना, आपको खरीदना है तो खरीद लो, आपको रेंट पे लेना है रेंट पे ले लो। तो चाइना ने पाकिस्तान को खरीद भी लिया और रेंट पे भी ले लिया, कुछ हिस्सा खरीद लिया, कुछ हिस्सा रेंट पे ले लिया। ये पैसा देंगे और जब ये अफगानिस्तान के अंदर घुसेंगे तो इनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगी पाकिस्तानी आर्मी। अब मुझे नहीं लगा चाइनीज क्या सोच रहे हैं, मुझे नहीं समझ में आ रहा कि किस तरीके से प्रोवाइड करेगी, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तो खुद ही सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर पा रहे। They are not able to provide security to Chinese people inside Pakistan. अब ये क्या ही करेंगे अफगानिस्तान में, ये तो ऊपर वाला जानता है बेहतर। अच्छा दोस्तों, दो तीन खबरें बड़ी इंटरेस्टिंग है मेरे पास। नवाज शरीफ जहां पे रहता है ना, नवाज शरीफ जहां पे रहता है, एवनफील्ड फ्लैट्स हैं, बड़े अपस्केल हैं और hundreds of millions of dollars के हैं, ऐसा मैंने सुना है, मैंने तो कभी देखे नहीं है। But Avenfield and Park Lane area, यहां पे लोगों ने एक्चुअली क्या है, पाकिस्तानियों की आदत है, ठीक है, खासतौर से जो इनकी पॉलिटिकल क्लास है, इनकी आदत है, जहां पे जाएंगे ना गंद फैलाएंगे। ये पूरी दुनिया को लाहौर बनाना चाहते हैं। मैं आपको बताता हूं इनके साथ इनको खाज क्या है, इनको खुजली क्या है पाकिस्तानियों को। ये जहां जाते हैं उसको लाहौर बनाने की कोशिश करते हैं। जिनने लाहौर नहीं देखा वो जमिया ही नहीं, वही वाला पुराना डायलॉग रिपीट कर करके घिसा पिटा। इन्होंने करा क्या है, ठीक है, इन्होंने ये करा है कि जहां पे नवाज शरीफ रहता है ना, उसके सामने लोग खड़े हो जाते हैं, उसके घर के सामने पाकिस्तानी, और गाली गलौज करते हैं। फिर नवाज शरीफ के लोग आएंगे, इनको गाली गलौज देंगे, तहरीक इंसाफ वालों को, तहरीक इंसाफ वाले इनको गाली देंगे। वो जो वहां पे हैं, मुझे तो लगता है किसी दिन एवनफील्ड वाले निकल के सड़क पे आ जाएंगे, प्रदर्शन करेंगे कि गो बैक टू पाकिस्तान। मैंने क्या बोला था, मैं पाकिस्तानियों को नहीं बोल रहा, मैं कुछ सियासी वर्कर्स के लिए ये मुहावरा बोल रहा हूं, पाकिस्तानी कौम के लिए नहीं, सियासी वर्कर्स के लिए, ठीक है। कि कुत्तों को ना घी हजम नहीं होता, मैं आपको बता रहा हूं ये बात सही है, कुत्तों को घी हजम नहीं होता, कुत्तों का पेट खराब हो जाता है। और इनके साथ यही है, चाहे वो किसी भी, ये जहां पे भी जाएंगे गंद, ये रेस्टोरेंट में गंद मचाएंगे कि लोग चिढ़ जाएंगे यार कि मतलब मेरा रेस्टोरेंट है इसमें पाकिस्तानी क्यों आ गया, क्योंकि इन्होंने कुछ करना है। इन्होंने मक्का को नहीं छोड़ा यार, मक्का या मदीना पता नहीं कहां पे वो उन्होंने वो प्रॉफिट मोहम्मद का जो मॉस्क था उसके अंदर भी गाली गलौज, उसके अंदर भी चोर चोर के नारे, ये मतलब हर जगह। और इतना सा बोल के पाव भर का, ठीक है, पाव भर की उसकी सियासत, राइट, पाव भर का मुल्क, पाव भर की सियासत, उसको दुनिया भर में उन्होंने कीचड़ उछाल के ऐसा कर दिया। अब वो एवनफील्ड अपार्टमेंट्स वाले जो हैं वो हाथ जोड़ने लगे, कह रहा भाई यार ये तुम मत करो, क्योंकि हम लोग परेशान हो गए यार, हम लोग यहाँ पे, तुम लोग जिंदाबाद मुर्दाबाद पता नहीं कौन कौन सी अंग्रेजी बोलते रहते हो यहाँ पे, एंड we get disturbed यार, हम लोग, हमारे बीवी बच्चे, हम लोग, हम लोग शांति से रह ही नहीं पाते। चौबीस घंटे तुम्हारी पॉलिटिक्स ही खत्म नहीं हो रही, और पैसे हैं नहीं तुम्हारे पास, तुम्हारे पास असासे नहीं है, तुम्हारे पास पैसे नहीं है, तुम्हारे पास क्रेडिबिलिटी नहीं है, तुम्हारे पास इज्जत नहीं है, तुम लोग नारे किस चीज के लगाते हो यार? चुप रहो, अपना काम करो, हमें अपना काम करने दो। लेकिन पाकिस्तानी को समझ, नवाज शरीफ आया है, वो कह रहा है इमरान खान आया है, वो कह रहा है फलाना आया है, वो कह रहा है डिमका आया है, इनका यही चलता रहता है। पाकिस्तानियों का full time profession is politics, और किसी काम में तेज है, पॉलिटिक्स में भी तेज नहीं है ये, लेकिन और कोई काम तो करता नहीं है पाकिस्तान, यही काम करते थे। और जहां पर भी जाएंगे, मैं आपको बता रहा हूं, I am sorry to say this, Pakistani जहां जाएंगे, ठीक है, अगर कोई इनके मुल्क की अच्छी बात है, अगर कोई अच्छी बात है, अगर है इसमें बहुत बड़ा, अगर कोई अच्छा, ये दुनिया को नहीं बताएंगे, ये ऐसे गंदे काम करेंगे। यूके में जाके ग्रूमिंग गैंग शुरू करेंगे, सेक्सुअली एक्सप्लॉइट करेंगे, ठीक है, कि देश के प्रधानमंत्री, देश के गृह मंत्री को आके बोलना पड़े कि तुम पाकिस्तानी ऐसा करते हो, नाम लेके बोलना पड़े, ठीक है, या फिर ऐसे काम करेंगे ये सियासी वहां पे हाय हाय। अरे यार, this is not Lahore, stop stop disturbing people. एक कॉमन सेंस होती है, सिविक सेंस होती है, ये पहुंच जाते हैं।
मैं भी आ रहा हूं लंदन, मेरे होटल के सामने ही पहुंचना जरा तुम लोग, ठीक है? खालिस्तानी अपने बच्चों के साथ, तो तुम्हारे नाजायज खालिस्तानी है ना, उनके साथ पहुंचना मेरे होटल के बाद। मेजर आया है, चाहिए मुझे अटेंडेंस पूरी पाकिस्तानियों, ठीक है? जितने भी लाहौरी हैं ना वहां पे, सारे लाहौरी चाहिए मुझे वहां पे। और एक घर में बैठा तो देख लेना, फिर तुम्हारे कान मरोड़ूंगा मैं ऐसे। I want all the Lahoris and all the so called fake Khalistanis there in front of my hotel protesting when I am in London. Please remember. मैं ट्वीट भी करूंगा कि मैं आ गया हूं, इस होटल में हूं, और शुरुआत करो प्रोटेस्ट की। अब यह है कि वहां पे एक लॉयर था, वकील था पाकिस्तान में, उसको अरेस्ट कर लिया है भाई कि आपने नाम के आगे अपने सैयद क्यों लगाया। अब आप जानते हैं कि जो अहमदी हैं, you know, उनकी कोई मतलब पाकिस्तान में उनकी जान की कोई वैल्यू नहीं है, उनके मजहब की कोई वैल्यू नहीं है, उनकी कोई वैल्यू नहीं है यार। इनको जब मन चाहिए लोग मार देते हैं, कत्ल कर देते हैं। दोस्तों ऐसा है कि उसको लॉयर को बुक कर दिया, और लॉयर का नाम है अली अहमद तारिक, ठीक है जी। ये दूसरी बार अरेस्ट कर रहे हैं अली अहमद तारिक को, और डॉन news ने डर के मारे उसके नाम के आगे सैयद नहीं लगाया। मैं उसका नाम बता दूं पूरा, उसका नाम है सैयद अली अहमद तारिक। सैयद कौन है? People who claim descent from prophet prophet Mohammad की जो लीनिएज है ना, हसन और हुसैन की, उनके जो आ, उनकी जो लीनिएज है वो मानते हैं कि हम इनके आ, वो हमारे पुरखे थे, राइट। तो वो अपने नाम के आगे सैयद लगाते हैं। It's a matter of honour and prestige and all that, तो लगाते हैं। तो मैं बता रहा हूँ पाकिस्तान में तो इतने सैयद हैं जितने पूरी सऊदी अरेबिया में नहीं होंगे। जहां पे प्रॉफिट मोहम्मद थे जहां के, उससे ज्यादा तो यहाँ पे वो हैं, पाकिस्तान में कुरैशी हैं। वो कहते हैं we are from the tribe of Quraish. ये सब इन्होंने पाकिस्तान में झोल कर रखा है, ठीक है ना, सब झोल कर रखा है। मैं बता रहा हूं पाकिस्तान में ये बेचारे, ये जो उसको पकड़ के जेल में डाल दिया, पाकिस्तान में 99.9% I am telling you are Hindu and Sikh converted in Pakistan, 99.9%। ये सब झूठ बोलते हैं ये लगा के कि हम ये हैं, ये कुछ नहीं हो यार, तुम झूठ क्यों बोलते हो? इसीलिए तुम्हारे मुल्क को ना, तुम्हारा मुल्क का ऐसा बेड़ा गर्क हो रखा है। तो मैं तो कह रहा हूँ ये जो भी पाकिस्तानी झूठ बोलते हैं ना, हम फलाने हैं, हम ढिमके हैं, हम ये हैं वो हैं, यार तुम लोग कुछ नहीं हो। तुम्हारे जितने भी, अगर तुम बता, मैं तुम्हें बता रहा हूं आज, आज की तारीख में तुम आ जाओ India, ठीक है, तुम से चार पांच आ जाओ India, तुम्हें सब पता लग जाएगा कौन है क्या है। You come to India, और ना तुम्हारे बाप के बाप का नाम रामलाल निकला तो Major Gaurav Arya अपना नाम बदल देगा, ठीक है। वो तुम झूठ बोल दो अपने बच्चों को कि हमारे बाप दादा वहां से आए थे मोहम्मद बिन कासिम के साथ घोड़े पे बैठ के राजा दाहिर से लड़ने, ये सब झूठ है, कोई नहीं आया था, ठीक है। तुम यहीं की फसल हो, जिस दिन तुम ये मान लोगे उस दिन तुम सुखी रहोगे, शांत रहोगे। ये उबाल आता है ना तुम्हारे दिल में, ये झूठ का उबाल है।
And telling lies always causes a great deal of stress यार, क्यों झूठ बोलना। अच्छा जी, एनीवे, तो ये बड़ी बढ़िया खबर थी, मैंने आपको दे दी है। अच्छा, आखिरी खबर आज की दूंगा यार कि Russian oil to arrive in Pakistan. अच्छा, ये बड़ा Russian oil Russian oil Russian oil कर रहे हैं। ये इमरान खान ने शुरू करा था कि मैं रूस से तेल लेना चाहता था, लेना भी चाहता था इमरान खान, वो गया भी था वहां पे रशिया, तो इसमें कोई झूठ नहीं है, इमरान खान झूठ नहीं बोल रहा, इसमें फ्रॉड कर रहा है शहबाज शरीफ। अब मैं आपको बताता हूं शहबाज शरीफ कैसे फ्रॉड कर रहा है, ठीक है ना। शहबाज शरीफ क्यों तेल लेना चाहता है? जिस आदमी ने पाकिस्तानी कौम का तेल निकाल दिया वो रशिया से तेल क्यों लेना चाहता है? वो इसलिए तेल लेना चाहता है दोस्तों क्योंकि इमरान खान ने बोला था मैं तेल लूंगा। ये इमरान खान की नकल मारने के चक्कर में, ये इमरान खान की नकल मारने के चक्कर में है कि जो इमरान खान को लोग पसंद करते हैं क्योंकि वो बात खुद मुख्तारी की करता है, इमरान खान जो है वो खुद मुख्तारी की बात करता है, ठीक है। तो मैं भी अगर वो चीज करूंगा तो मुझे भी लोग प्यार करेंगे। नहीं, ऐसा नहीं होता। देखो भाई, ऐसा है, आप रूस से तेल ले रहे हो, यू आर वेलकम, ठीक है। आप रूस से तेल क्यों ले रहे हो शहबाज शरीफ? आप इसलिए तेल ले रहे हो रूस से क्योंकि आप एक पॉइंट प्रूव करना चाहते हो, पाकिस्तानी आवाम के भलाई के लिए तेल नहीं ले रहे। आप एक पॉइंट प्रूव करना चाहते हो कि अगर इमरान बातचीत कर सकता है तो मैं एक्चुअली ला सकता हूं। इमरान कर सकता था, इमरान ने नहीं करा, अब मैं वो कर रहा हूं। ये आपका पॉइंट है और ये पॉइंट आपका पूरा झूठा है। अब मैं आपको प्रूव करूंगा क्यों झूठा है। देखिए, इनको एक साल लगा बात करते करते करते, अब ये कह रहे हैं कि अगले महीने तेल आ जाएगा। जैसे कि आईएमएफ की किश्त आ रही है वैसे तेल भी आ रहा है, बट I hope कि तेल आ जाए क्योंकि उससे लोगों का भला हो जाएगा, पाकिस्तानियों का। पहली चीज तो आप, ये मैं बात नहीं करूंगा कि आपके पास रिफाइन करने की कैपेसिटी है नहीं है, that is Pakistan internal headache. आप लोगों को सबसे पहले यह बताएं कि किस रेट पे आपने वो तेल तय करा है। आप कौम के सामने बताएं ना, Bharat ने किस रेट पे तय करा है, वो तो वेबसाइट पे जाइए, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की आपको रिटर्न स्टेटमेंट मिल जाएगा जयशंकर साहब का। हमारा तो बड़ा ओपन मामला है, ओपन मामला है, हमारे तो अखबारों में आ जाता है। आप बताओ ना आपने कितने रेट पे तेल तय करा है, ये बताइए, पहली चीज। अब ये बताएंगे नहीं डर के मारे, क्योंकि इनको लगेगा अगर India से ज्यादा महंगा हो गया तो इमरान खान फिर इनकी पिटाई करेगा। इमरान खान ने तो वैसे ही बेटा तुम्हारी पिटाई करनी है, इमरान खान ने वैसे ही तुम्हें कूटना है, चाहे तुम तेल महंगा लाओ सस्ता लाओ, तो वो कुटने की बात छोड़ दो, ये बताओ कि भाई ये हो क्या रहा है मामला, ये इशू क्या है, ये तो समझाओ जरा, कितने का लिया तेल। अच्छा, दूसरी चीज, India तो India लेता है जब भी तेल रूस से, अपने खुद के इंडियन रुपीस में लेता है। India buys oil in Indian rupees from Russia. मैं पूछना चाहता हूं इन लोगों से, ठीक है, I want to ask all these you know Pakistanis जो बड़ी खुशियां मना रहे कि जी हमें बोल दिया है कि डॉलर में देने की जरूरत नहीं है और आप किसी भी फ्रेंडली कंट्री की करेंसी में दे सकते हो। ओ भाई, अगर आप चाइनीज युआन में भी दोगे तो आपके पास चाइनीज युआन है देने के लिए? नहीं है ना, मुफ्त में थोड़ा रेवड़ियां थोड़ा ना बट रही हैं वहां पे। चाइनीज युआन में भी अगर आपको तेल की पेमेंट देनी है रशिया को, तो आपको चीन से फिर लोन लेना पड़ेगा ना, पैसे तो आपको चीन से ही लेने हैं, क्योंकि आपके पास ना डॉलर है, ना युआन है, ना यूरो है, ना पाउंड है, कुछ तो है नहीं आपके पास। You don't have anything.
Number one, you don't have anything, and number two, your own currency is not acceptable to anybody. आपके खुद पाकिस्तानी आपकी करेंसी पे थूकते हैं यार। पाकिस्तानी पाकिस्तानी रुपए को कुछ नहीं समझते। आप क्या बात कर रहे हो? आप India से कंपेयर करने की कोशिश कर रहे हो तो दुनिया के सामने बता दो कि इस रेट पे हमने तेल खरीदा है और ये पैसे हैं जो हम देंगे रूस को। मैं बता रहा हूं ये क्या होने वाला। अभी आसिम मुनीर गए हैं चाइना, ठीक है, मैंने कल आपको बताया था ना, मैंने कल आपको बताया था, आज ये खबर आ गई, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं ये बात। आप मेरी खबर नोट करिएगा, मैं किस तारीख को क्या चीज बोलता हूं और वो कितनी सच निकलती कितनी झूठ निकलती आपको पता लग जाएगा। आसिम मुनीर गया है, ये चाइनीज युआन से लेंगे रशियन ऑयल, और वहां पे घुटने टेकने के लिए इनका आर्मी चीफ किया। और जो झूठी बातें चल रही है ना, हमने रीजनल सिक्योरिटी के बारे में बात करी, हमने मिलिट्री कोऑपरेशन के बारे में, क्या मिलिट्री कोऑपरेशन यार? मालिक और नौकर के बीच में कोऑपरेशन होता है, बादशाह और गुलाम के बीच में कोऑपरेशन होता है। क्या बात कर रहे हो, कि, किसको झूठ बोल रहे हो यार? ये लोग कुछ नहीं है, ये शहबाज शरीफ झूठ बोल रहा है। यहाँ पे शहबाज शरीफ ने भेज दिया आसिम मुनीर को कि आप जाके वहां पे, मैंने भी उनके घुटने छू लिए, आप भी जाके उनके घुटने छू लो, ठीक है, and just tell them that we need oil, तो हमें चाइनीज युआन दे दो। क्योंकि पाकिस्तानी रुपीस का, अच्छा पाकिस्तानी रुपया आज से एक दो साल पहले ठीक ठाक था, उसके हाल बुरे थे लेकिन फिर भी स्टेबल था। शहबाज शरीफ ने रेड़ मार दी यार इसकी, ये पता नहीं ये बंदा इसने क्या करा है पिछले कुछ समय में, इसने पाकिस्तानी रुपए को बिल्कुल इसने ऐसा बना दिया कि जैसे टिश्यू पेपर होता है यार, इसने छोड़ा नहीं कहीं का पाकिस्तान को। मैं बता रहा हूं अब इमरान खान, ठीक है इमरान खान की बड़ी फैन फॉलोइंग होगी और करोड़ों लोग इमरान खान के दीवाने होंगे, बट बात यह है ना कि जब आप कोई खीर बना रहा है, ठीक है, वो इमरान खान खीर बना रहा है, ठीक है, कौम को खिलाने के लिए कि भूखे लोग हैं मैं उनको बढ़िया खीर खिलाऊंगा। अभी मीठी ईद गई है ना, इसलिए मैं खीर की बात कह रहा हूं। इमरान खान खीर खिला रहा है, बना रहा है, ठीक है, कच्ची पक्की जैसी बना रहा है वो ठीक है, जितनी उसकी काबिलियत है, जितनी औकात है, लेकिन कुछ बना रहा है कौम के लिए, कुछ कोशिश कर रहा है। शहबाज शरीफ ने बोला हटो खीर मैं बनाऊंगा। शहबाज शरीफ ने क्या करा, उस खीर में दस किलो मिट्टी डाल दी, कीचड़ डाल दिया, फिर उसको घुमाया। अब वो खीर तैयार हो रही है, कीचड़ वाली मट्टी वाली। अब फिर इमरान खान आएगा। अब इमरान खान तो खीर खिला नहीं सकता कौम को, क्योंकि खीर में आपने कीचड़ डाल दिया भाई साहब। अब फिर ये बोलेंगे इमरान खान फेल हो गया। मैं आपको बता रहा हूं ये होने वाला है। फिर ये बोलेंगे इमरान खान फेल हो गया। और खान को तो आता ही नहीं कुछ, खान तो नालायक है, खान तो भूखा था इक्तदार का, वो भूखा था, ठीक है, सारे पॉलिटिशियन होते हैं यार भूखे, खान कोई अनोखा नहीं है, सभी भूखे होते हैं, तभी तो पॉलिटिशियन है वो। लेकिन fact of the matter is आपने पाकिस्तान का इतना बैंड बजा दिया, इतना बैंड बजा दिया कि दस इमरान खान कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि आपने साफ कर दिया मामला। अब वो बीस साल लग जाएंगे पैरों पर खड़े करने के लिए। That is the level to which you have brought Pakistan, unfortunately, unfortunately. तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे खत्म होता है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम और Bharat माता की जय।